Asslam.o.alaikum friends, welcome back to my channel AZK all in one channel. Viewers, आजकल मैं आप लोग को जैसे कि विंटर स्पेशल जो है रेसिपी सिखा रही हूँ जो कि फ़िश से बनी हुई है। तो आज फिर एक फ़िश की हम टेस्टी सी रेसिपी जो है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि है fish curry. बहुत ही ईजी है इसे बनाना और बहुत ही टेस्टी भी है, हेल्दी भी है, तो इसे ज़रूर अपने मेन्यू का हिस्सा बनाइएगा। बट सबसे पहले अगर अब तक के आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब। और आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी, तो प्लीज़ मुझे वहाँ पे भी फॉलो कीजिएगा। Let's start the video. Friends, यहाँ पे सबसे पहले मैंने जो ली है वो पिसी हुई लाल मिर्च ली है दो चम्मच। दो चम्मच हमने लिया है पिसा हुआ धनिया। कलौंजी ली है हमने यहाँ पे हाफ टी स्पून। मेथी दाना लिया है मैंने एक चम्मच। राई दाना लिया है मैंने, ये भी एक से डेढ़ चम्मच के करीब है। साथ में करी लीव्स के चंद पत्ते लिए हैं, मतलब कड़ी पत्ते के। टर्मेरिक पाउडर है यानी कि हल्दी का पाउडर, और है लेमन। दही लिए मैंने आधा कप, अदरक और लहसुन का पेस्ट दो चाय के चम्मच, और साथ ही मेरे पास यहाँ पे फ़िश मौजूद है, ये तकरीबन है आधा किलो फ़िश। आप जिसका भी आप करी बनाना चाहते हो वो कोई भी फ़िश आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले जो आपने करना है वो ये करना है कि आपने पिसी हुई लाल मिर्च और पिसा हुआ धनिया, जितने भी जो पिसे हुए मसाले हैं उन सबको दही के अंदर अच्छे से कर लेना है मिक्स। हल्दी, इन तीनों चीज़ों को मैंने ऐड कर दिया है दही में। दही में ऐड कर देने के बाद आप इसमें डालेंगे जिंजर और गार्लिक का पेस्ट यानी कि अदरक लहसुन का पेस्ट, और साथ ही लेमन जूस को इसमें कर देंगे स्क्वीज़। लेमन, एक लेमन, एक बड़े लेमन का अच्छा लेमन जो जूसी लेमन है मैंने उसका इसके अंदर जूस जो है वो यूज़ किया है। और इसका हम अच्छे से एक थिक पेस्ट बना लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे हम इसको। अभी देखिए इसका थिक पेस्ट बन चुका है, आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं। और अब हम इस पेस्ट को जो है वो डाल रहे हैं अपनी फ़िश में। फ़िश में डालने के बाद इसको हम अच्छे से जो है वो इस फ़िश को इस मसाले के अंदर करेंगे मैरिनेट। ये देखिए हाथ की मदद से आप अच्छे से मसाला जो है वो फ़िश पे अप्लाई कर लीजिएगा अच्छे से। और फिर आप इसको एटलीस्ट जो है वो दो घंटे के लिए मैरिनेट करके रख दीजिएगा।
मैरिनेट करने से क्या होगा कि जो सारे स्पाइसेस हैं वो आपकी फ़िश के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएंगे और फिर आपकी करी का जो है वो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो ये देखिए दो घंटे गुजर चुके हैं और दो घंटे गुजर जाने के बाद अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पे। अब सबसे पहले मैंने पैन में यहाँ में डाला है ऑयल, और ऑयल आप ले सकते हैं कम से कम चार से पाँच चम्मच के करीब ही ऑयल मैंने इसके अंदर यूज़ किया है, इससे ज़्यादा नहीं, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं यूज़ किया मैंने। और अब इसके अंदर जो है वो हम शामिल कर देंगे मेथी दाना और राई दाना और कलौंजी। थोड़ा सा इसको पकाएंगे हम, और थोड़ा सा पकाने के बाद जो है वो इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी करी लीव्स को भी, यानी कि कड़ी पत्ते को भी। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों ने अभी अभी मुझे ज्वाइन किया है तो आपको बता दूं कि इससे पहले भी मैं फ़िश फ्राई की रेसिपी और फ़िश पकौड़ा की रेसिपी सिखा चुकी हूं, तो अगर आप वो भी देखने में इंटरेस्टेड हो तो उसका लिंक मैं आई बटन में छोड़ दूंगी, तो आप उसको भी चेकआउट कर लीजिएगा, बिकॉज़ इस विंटर सीज़न में मैंने बहुत ही ज़्यादा फ़िश की रेसिपी सिखाई हैं। तो ये देखिए, ये थोड़ा सा कड़कड़ाने के बाद अब हम इसके अंदर डाल देंगे कड़ी पत्ता, और कड़ी पत्ता डालने के बाद हम इसको भी थोड़ा सा इसके अंदर कर लेंगे फ्राई। इतना करना है कि करी लीव्स को जलाना नहीं है आपने कड़ी पत्ते को, बस इतना कि ये थोड़ा सा इसके अंदर साथे होके भुन जाए, मतलब कि थोड़े से करी का जो लीव्स जो हमने कड़ी पत्ते के डाले हैं उनका कलर चेंज हो जाए, ठीक है। और उसके बाद जो है वो हम इसमें ऐड कर देंगे हमारी फ़िश, ठीक है। कम से कम दो से तीन, दो मिनट के लिए आप इसको पकाइएगा, बहुत ज़्यादा नहीं पकाइएगा, जला मत दीजिएगा कड़ी पत्ते को। और जो आंच है वो, जो इसका फ्लेम है वो आपको रखना है स्लो, ताकि हमारे मसाले जो हैं वो जल नहीं जाएं, बल्कि जो इनका टेस्ट है वो हमारे ऑयल में अच्छे से आ जाए, इसलिए हम थोड़ा सा इसको इसमें पका रहे हैं। चलिए अब हम शामिल करते हैं इसके अंदर हमारी मैरिनेटेड फ़िश, जो कि मैंने दो घंटे के लिए छोड़ दी थी। अब मैं उस फ़िश को जो है इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। ये देखिए, आप अभी तो स्पून का यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आपकी फ़िश कच्ची है तो वो टूटेगी नहीं, लेकिन जब आप इसको पकने के लिए छोड़ देंगे तो उसके बाद आप अपनी fish curry के अंदर स्पून का यूज़ नहीं करेंगे। और ये देखिए, मैंने इसके अंदर साथ ही यहाँ पे मैंने डाल दिया है दो मैंने दरमियाने साइज़ के अनियन लिए थे और उनका मैंने पेस्ट बना के उसको भी इस करी के अंदर ऐड कर दिया है। और इसे हम कर लेंगे मिक्स। मिक्स कर देने के बाद इसे आप छः से सात मिनट के लिए जो है वो धीमी आंच के ऊपर पकने के लिए, गलने के लिए छोड़ देंगे इसको, फ़िश को।
ये देखिए मिक्स हो गया है। आप देख रहे होंगे ग्रेवी का कितना प्यारा खिला हुआ कलर आ गया है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है ये और बहुत ही इजी है। ये देखिए सात मिनट हो चुके हैं और अब मैंने इसको जो ढक के कवर करके मैंने छोड़ दिया था इसे। अब जो है वो कवर उतारने के बाद मैं इसको थोड़ा सा मिक्स कर रही हूँ। चम्मच से मैं मिक्स इस तरह से नहीं कर रही कि मैं चम्मच चला रही हूँ, क्योंकि मैंने नॉन स्टिकी पैन यूज़ किया है यहाँ पे। तो ऐसा हो सकता है कि हमारी फ़िश नीचे लग गई हो, तो मैं उसको सिर्फ चेक कर रही हूँ कि कहीं मेरी फ़िश नीचे तो नहीं लगी हुई, बट नहीं, ये नीचे नहीं लगी हुई है। मैंने इसे मिक्स नहीं किया है। मिक्स हम इस तरह से पैन को उठा के और अपने आहिस्ता आहिस्ता करके उसको घुमाएंगे मसाले को, और इसी तरह से इसको हमें मिक्स करना है। अगर आपने स्पून से इसको अलट पलट करने की कोशिश की तो आपकी फ़िश क्योंकि गल चुकी है तो वो टूट जाएगी, तो आपकी करी का जो लुक है वो बिल्कुल ही ख़राब हो जाएगा, दिखने में भी अच्छा नहीं लगेगा वो। तो आपके जो फ़िश के पीसेस हैं वो साबुत रहने चाहिए, इसलिए जब आप सात मिनट के बाद इसमें से कवर खोलेंगे तो आप इस पर स्पून इस्तेमाल मत कीजिएगा। अभी मैंने इसमें ऐड किया है पिसा हुआ गरम मसाला, तकरीबन वन फोर्थ टी स्पून है। और अब इसके अंदर जो है वो हम ऐड कर देंगे हरा धनिया, और हरा धनिया डालने के बाद अब मैं इसको छोड़ दूंगी दो मिनट के लिए दम पे, और बस हमारी जो है वो fish curry रेडी है। सी कितना प्यारा खिला खिला कलर आया ग्रेवी का, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यम्मी है, बहुत ही हेल्दी है। विंटर सीज़न के हिसाब से वेरी स्पेशल है। आप लोग प्लीज़ इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने कमेंट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and अल्लाह हाफिज़।